हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ चावल के आटा की पुआ की रेसिपी। बिहार में होली के अवसर पर बहुत सारे तरीके से पुआ बनाया जाता है। इससे पहले भी एक रेसिपी पुआ का हम शेयर किए हुए हैं। आज एक और रेसिपी आपके लिए लेके आए हैं और ये है चावल के आटा का पुआ। बहुत टेस्टी, बहुत क्रिस्पी ये बनके तैयार होता है। बनाना भी बहुत आसान है। एक बार देखिएगा वीडियो को लास्ट तक, रेसिपी आपको पसंद आएगी। तो चलिए हम बनाते हैं चावल के आटा के पुआ। तो इसके लिए एक बड़े से बाउल में हम डालेंगे एक कटोरा भर के चावल का आटा। आप किसी भी कप या कटोरा से माप सकते हैं। और अब इसमें एक चौथाई कटोरा डालेंगे मैदा। और अब इसमें हम डालेंगे नारियल, सूखा नारियल को कद्दूकस करके डालेंगे। आप इसके जगह पे काजू, बादाम, किशमिश और भी जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद है ना वो डाल सकते हैं। और आधा कटोरा हम यहाँ पे चीनी डाल रहे हैं। थोड़ा सा मीठा हम बना रहे हैं। मीठा आप अपने पसंद से रख लीजिए, जितना मीठा पसंद है ना उस हिसाब से चीनी रख लीजिए। और अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। दूध से आप अगर घोल बनाएंगे ना तो पुआ बहुत अच्छा बनता है। वैसे आप इसके जगह पे पानी भी डाल सकते हैं, पानी से भी घोल सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा दूध डालते हुए हम इसे मिला लेंगे। एक बार में पूरा दूध नहीं डालिएगा, नहीं तो इसमें गुठली बन जाएगा और फिर मिलाने में थोड़ा ज़्यादा टाइम आपको लग सकता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे अच्छे से हम घोल लिए हैं। जब तक चीनी अच्छे से मेल्ट ना हो जाए तब तक बस आप इसे मिला लीजिए और घोल को इतना गाढ़ा रखना है, आप देख सकते हैं। और अब हम पुआ बनाएंगे। चीनी अच्छे से मेल्ट हो गया है, तेल को हम चेक कर लिए हैं। और तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो गैस का फ्लेम स्लो टू मीडियम रखिएगा, स्लो से थोड़ा सा ज़्यादा रखिएगा। और एक चम्मच बैटर हम इसमें डाल दिए हैं और हल्के हाथ से इसके ऊपर हम तेल उछालेंगे। और आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये पुआ फूल रहा है। तो इसे हम पलट लेते हैं और एक अच्छा सा कलर आने तक, हल्का लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत सुंदर इसका कलर आ गया है। इसे हम निकाल लेते हैं और सेम प्रोसेस से बाकी सारे पुआ को हम फ्राई कर लेंगे। तो एक एक चम्मच हम इसमें डालते जाएंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा ऐसे तेल आप उछालिएगा ना तो ये बहुत जल्दी और बहुत अच्छे से फूल जाता है। आप देख सकते हैं। गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम से भी कम ही रखिएगा, हाई नहीं रखिएगा, नहीं तो ये अंदर कच्चा रह जाएगा, पेस्ट जैसा रह जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना सुंदर कलर आ गया है ना। तो सेम प्रोसेस से बाकी सारे पुआ हम फ्राई कर लेंगे। स्लो से थोड़ा सा ज़्यादा रखिएगा गैस। घोल बनाते समय एक बात पे ध्यान दीजिएगा कि घोल अगर ज़्यादा पतला हो गया ना तो पुआ फूलेगा नहीं। अगर आपका पुआ फूल नहीं रहा है, लग रहा है कि घोल पतला हो गया है, तो थोड़ा सा मैदा या फिर चावल का आटा दोनों में से कुछ थोड़ा सा मिला दीजिए और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो एकदम फुले फुले पुआ आप बना के तैयार करेंगे। थोड़ा सा गाढ़ा रखिएगा, एकदम से पतला घोल नहीं रखिएगा।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक एक पुआ अच्छे से फूल रहा है। पूरा पुआ हम यहाँ पे फ्राई कर लिए हैं। आप इसे बहुत इंजॉय करेंगे, एक बार ज़रूर बनाइएगा। होली स्पेशल पुआ है ये, पर इसे आप बनाने के लिए होली का वेट करें ऐसा कुछ नहीं है, आप इसे कभी भी बना सकते हैं। और हम आपको एक पुआ तोड़ के भी दिखाते हैं। ये अंदर तक बहुत अच्छे से फ्राई हुआ है, फुला हुआ है, बिल्कुल अंदर पेस्ट नहीं है, आप देख सकते हैं। तो एक बार बनाइएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा मेरा ये पुआ की रेसिपी। और अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।